जी मैं प्रिधानमंत्री कार्याले से बोल रही हूं बोल लिए मैडम हमानगे प्रिधानमंत्री जी आप से बात करेंगे हम आपकी कॉल प्रिधानमंत्री जी को ट्रांसफर कर रहे हैं पहले आप हेलो कहिएगा फिर अपनी बाद शुरू कीजिएगा हम ट्रांसफर कर रहे है ठीक है है हलो हलो सर नमस्ते चाया थैंक्यू सर नमस्ते हम अमिट ठीक है सर तुमी सवताची कार्जी निद्गेत आतना ओ सर अब बताइए आप अपने परिवार को अपनी सेवा भागी प्रती कैसे अस्वस्त कर पाई को आपको बिल्कुल जी जान से हारे इन दिनों सबकी सेवा में नगी इक हो तर परिवार को भी चिंता होती हो बहुन है लेकिन जो चिंता है Фस्त आ पड़ता है sir देनी की है इसलिए हो जाता है थोड़ा सा इसा कुछ नहीं है जब जब पेस्ट आते हैं तो बड़े दरे हुई आते होंगे हाँ बहुत दरे होते हैं अडिमिट MARKते हैं लेकिन हम क्या करते हैं उनको जाके बात करते हैं उन से कि डरने का नहीं, कुछ नहीं होने वाला, आपका रिपोर्ट अच्छा आएगा, अच्छा आएगा और पॉजिटिव आया तो भी कुछ डरने की बात नहीं है, यह होस्पिटल में तो अभी साथ पेशंट अच्छे होकर चले गए और जो पेशंट, नव पेशंट है, पॉजिटिव आया तो भी कुछ नहीं है, डरने की बात नहीं है। हम उनके जाके उनको दवाई देती हैं ॉनको थोड़ा सा अच्छा लगता है। लेकिन दर तो मन में रहता है लेकिन हम ओदर निकलते हैं। बात अच्छी तरह बात करते हैं जागने के बाद उनके होस्पिटल में एडमिट करने के बाद पेशन्ट के परिवार को तो अंदर नहीं आने देते ना सर तो उनसे तो बात नहीं होती परिवार को मत आने दो नहीं किसी को अंदर तो नहीं आने देते हमारा स्टाफ और जो पेशन्ट है उनको यह आंदर आते दे सब होस्पिटल कॉरेंटाइन है ना कि आप इतने दिनों से लगी होई और पूरी हस्पताल करोना वायरस के लिए आप लोगों ने सबर्पित कर दिया है तो देश भर की और जो हमारी बहने काम कर दिये या नर्सिंग सिकते में जो भाई जो काम करते हैं तो सिस्टर साय से जरूर वो सुनना चाहेंगे कि उनके उनके लिए यह हॉस्पिटल के लिए न डरने का नहीं डरने का नहीं काम करने का और यह करोना जैसी बीमारी उनको भगाने का है और देश को जिताने का है यह ब्रीद वाक्य चाहिए हमारा हॉस्पिटल का यह चलिए सिस्टर मेरा आपको बहुत सुप्तामना है आप जिस ह सब्सक्राइब करता हूं और मुझे अच्छा लगा आपके अनुभव सुन करके धन्यवाद जी आपको यह हमारे हॉस्पिटल और मैं मैं हमारा पूरा हॉस्पिटल का स्थाफ आपके लिए अधरन यह आपको यह करता है हमारे इतने चोटे से पेश के चोटे से हॉस्पिटल में हमारी ये पुष्थास की इसके लिए हमारा पूरा साफ आपका तही दिल से आबारी हो और आबारे रहोगा मेरा करतब है और हम सब को मिल करके लड़ाई जितनी है लेकिन सर मैं मेरी डूटी कर रहे हैं आप तो पूरा चोविस घंटा या पूरा आप देश की सेवा कर रहे हैं वो तो तुम्हारा यह हमको यह मानना चाहिए आभार मानना चाहिए करतब है आप लोग मुझे से ज्यादा करते हैं नए नए सर हमारे लिए तो तुम भी हमारे देवता है और पूरे देश को तुमारे जैसा प्रधान मंत्री मेंना चाहिए लिए बहुत-बहुत धनिवाद आपका आपकी भावनाओं के लिए सर्मात्मा आपको भी शक्ति द मुझे और काम करने की ताकत देते हैं बहुत-बहुत धनिवाद थैक्यू सर्थ